तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कैसे आप गुलाब की कटिंग लगा सकते हो बड़े आसानी से। वैसे गुलाब की कटिंग प्रॉपर नीचे रूट आए तब तक चार से पाँच महीने लग जाते हैं, तब तक आपको केयर करनी पड़ेगी। अगर आप नहीं कर सकते हो तो फिर सिक्सटीन रुपीज़ से आपको कम दाम में मिले तो ले ही लीजिएगा प्लांट। क्योंकि अगर आप खेती करते हो गुलाब की तो ये आपके लिए वीडियो ज़रूरी बन सकती है। लेकिन मैं भी अभी तक गुलाब की कटिंग काफ़ी ज़्यादा लगाई लेकिन सक्सेसफुल नहीं हुआ हूँ, क्योंकि मैं इतना टाइम ही नहीं दे सकता हूँ। इसलिए आज मैंने सोचा आपको मैं शेयर करूँ आपके साथ। लेकिन आपको चार से पाँच महीना तकरीबन वेट करना पड़ेगा। प्रॉपर नीचे जड़ें बन जाए, पौधा उसके पाँव पर खड़ा हो जाए, उसके बाद ही आप उसको ट्रांसप्लांट कर सकते हो गमले में या फिर खेत में। जो लोग गुलाब की खेती करते हैं उनके लिए कलम लगाना आसान हो सकता है, क्योंकि उनको ब्रांचेस मिल जाएगी सस्ते में और फिर वो सात महीना अच्छे से उसकी केयर करे तो उनके पौधे रेडी हो सकते हैं। अन खेत में यार संभालना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन किसान कर देता है। तो सबसे पहले जितना हो सके उतना गहरा खड्डा खोदिए और उसके अंदर कुछ इस प्रकार से सभी ब्रांचों को रख दीजिए। ये जितना गहरा खोदोगे उतनी आपको केयर कम करनी पड़ेगी, क्योंकि नीचे नम बनी रहेगी। नमी बनी रहेगी तो मैं ये एक्सपेरिमेंट के लिए इसको ले रहा हूँ कि ये ग्रो हो हो भी सकते हो और नहीं भी हो सकते। मैंने इसको नीचे से 45 एंगल में से नहीं काटा हुआ है। तो चलिए सभी ब्रांच को मैंने कुछ इस प्रकार से लगा दिया है और अब बारी आती है मिट्टी डालने की। तो आपको इतने एक साथ नहीं मिट्टी डालने की, ये सभी ब्रांच हिल जाए, आपको धीरे धीरे से ही डालनी है। उसके बाद मिट्टी को अच्छी तरीके से एयर टाइट कर देना है ताकि नीचे की नम जो है बनी रही रहे और ऊपर की एक इंच के बराबर अगर सूख जाए तो चलेगा, लेकिन सूखनी नहीं चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा पानी दीजिएगा। और ये कटिंग बारिश के मौसम में लगा सकते हो आप या फिर फरवरी के महीने में। अगर फरवरी के महीने में लगाते हो तो उसके ऊपर पॉलीथीन लगाना ज़रूरी है, क्योंकि ठंड होने की वजह से इसकी पत्तियाँ बर्न हो सकती है। इसका आपको ख्याल रखना है और आप कुछ इस प्रकार से दबाना है। ये देखो, बिल्कुल एयर टाइट।
और कभी भी मई महीने में आप मई मई के महीने में कभी भी ना लगाए कटिंग, क्योंकि धूप बहुत ही ज़्यादा होती है। मई के महीने में लगा दोगे तो फिर आपका एक भी 100% रिजल्ट नहीं मिलेगा, ऐसा मेरा मानना है। हाँ, हो सकता है दो परसेंट आपको रिजल्ट मिल भी सकता है, लेकिन अगर आप अच्छे से केयर करते हो तो आप कामयाब हो सकते हो। अब बारी आती है पॉलीथीन लेने की। इसके अंदर मैंने छेद कर दिए हैं ताकि अंदर ज़्यादा हीट ना बने और अंदर की जो भी है फंगस की वजह से गल ना जाए लकड़ियाँ, सॉरी गुलाब की टहनियाँ। ठीक है, तो अभी मैं दिखाता हूँ कैसे रखना है वो। आप अभी पत्थर मुझे लाना पड़ेगा इसके आसपास रखने के लिए, ताकि ये उड़ के दूसरी जगह पर ना चली जाए। और आपका जो भी है इसकी नई ब्रांचेस निकलेगी। आपको मैं सलाह देना चाहता हूँ कि आप बड़ी से बड़ी पॉलीथीन का यूज़ कीजिएगा ताकि आपको अच्छा रिज़ल्ट मिले। ताकि अभी पॉलीथीन के टच नए पत्ते आएंगे वो पॉलीथीन को टच करेंगे तो फिर वो तो फिर वो बिगड़ भी सकते हैं। और अब देखिए एट डेज़ के बाद का रिज़ल्ट। तो जनाब रिज़ल्ट आपके सामने ही है। ये देखो अंदर, मुझे लगता है आपको दिख रहा होगा। ग्यारह दिनों का बाद का रिज़ल्ट। ये छोटी छोटी टहनियाँ भी है, उसके अंदर से भी पत्ते निकलना शुरुआत हो चुकी है। ये देखो सबसे छोटे, यानी कि मुझे 100% रिज़ल्ट मिला है। अभी मैंने पॉलीथीन ना लगाई होती तो मुझे ऐसा रिज़ल्ट बिल्कुल भी नहीं देखने को मिलता। ये देखो जी, और जो ब्रांच सूख चुकी है उसमें मैंने पहले ही बता दिया आपको कि पॉलीथीन के टच होने की वजह से सूखती है गुलाब की छोटी-छोटी ब्रांचेस जो हमने कटिंग के तौर पे यूज़ की है। और ये देखो नई पत्तियां भी निकलना शुरुआत हो रही है। ये देखो मैं फोकस करके भी आपको दिखा रहा हूँ और ये फोकस नहीं आ रहा और ये आ ही गया आखिर। ये देख सकते हो, ये देखो ये जो भी सूख गई है वो उसकी पत्तियां पॉलीथीन को टच हुई थी, इसलिए ऊपर से आहिस्ता आहिस्ता से सूखना शुरुआत हुई उस टहने की और आखिर में वो सूख ही गई। और ये पत्ते भी देख सकते हो आप।
ये देखो, ये बिल्कुल भी नहीं सूखी है, ये देख सकते हो आप। और ये नीचे से, ये दिखाता हूँ मैं आपको, ये नीचे से हल्की सी आपको वीडियो में नहीं दिख रहा होगा, लेकिन दिखाने की कोशिश है मेरी। ये देखो, दिख। तो दोस्तों आपको उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो से कुछ जानकारी हासिल हो गई होगी। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि मुझे कुछ जानकारी मिली है तो ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर कोई जानकारी मिस हो गई हो तो दिल से सॉरी, दिल से सॉरी बोलने की जगह मुझे ये बोलना चाहिए कि आप कमेंट में करो, कमेंट करोगे मैं हंड्रेड परसेंट श्योर आपका रिप्लाई देने की कोशिश पूरी करूँगा। अभी मेरे सब्सक्राइबर कम है, उसका मतलब ये नहीं कि आप सब्सक्राइब ना करो है। और मुझे विश्वास है अपने आप को, आपके ऊपर कि आप ज़रूर सब्सक्राइब करोगे। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आपका दोस्त भी गार्डनिंग में थोड़ा इंटरेस्टेड है तो उसको भी थोड़ा जगाइए और हरियाली फैलाइए अपने गांव में, शहर में, छत पर, ताकि ऑक्सीजन ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस हो और हम सुरक्षित रहें और हमें ऑक्सीजन का सिलेंडर को यूज़ करना ना पड़े। तो अभी शुरुआत कीजिए, अपने आसपास गार्डनिंग कीजिए, बड़े-बड़े पौधे लगाइए, एटमॉस्फेयर को अच्छा रखिए। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।